खूब पढ़ा लिखा होना अलग बात है और समझ होना बिल्कुल दूसरी बात। खूब पढ़े लिखे लोगों को भी पांचों वक्ती नमाजे पढ़ते और मंदिर का घंटा बजाते हुए देखा है। लेकिन दुनिया के बारे में जिनकी समझ दुरूस्त होती है। वे लोग अपने लॉजिक से स्रिष्टी को समझते हैं। चाहे वो ज्यादा पढ़े लिखे ना हो फिर भी उन्हें कोई बरगला नहीं सकता। वे अंधभक्त नहीं होते। समझ का पढ़ाई लिखाई से कोई स ठगा बैठी। आप इसे क्या कहेंगे। पेरियार रामा स्वामी केवल छटी पास थे। दसरत माजी ने स्कूल का मुह तक नहीं देखा था। आप इन्हें क्या कहेंगे। हमारी शिक्षा व्यवस्था जब तक रोजगार और अक्षर ज्यान तक सिमित रहेगी तब तक ल देवानों के साथ मिलकर सैकड़ों की जान बचाई और पढ़े लिखे लोगों को हमने देखा कि वे शोशल साइटों पर कैसे अपने गधे होने का प्रमान दे रहे थे। जो जितना ज्यादा पढ़ा लिखा था वह उतना ज्यादा अपने ना समझ होने का सुबूत दे रह केरल में राहत सामगरी के साथ कॉंडम भेजने की बात कर रहे थे। यह है हमारे देश के पढ़े लिखे लोगों की असलियत। आप शिक्षित हैं इसका आर्थ यह नहीं कि आप समझदार भी होंगे। आप अगर देश की समस्याओं के मूल कारणों को लॉजिक से नहीं सम समझ पाते राजनेतिक शड्यंत्रों को नहीं समझ पाते धार्मिक पाखंडों के प्रति जागरुक नहीं हैं तो चाहे आप कितनी ही डिग्रिया लेकर बैठे हों आपकी समझ जीरो है। मान लीजिए आप एक ऐसी जगह हैं जहां आपके चारों और अंधकार है। ऐसे में आप टॉर्च नहीं है लेकिन रास्ते और मंजिल की समझ है वो घोर अंधकार में भी बिना रोशनी के रास्ता ढूंड लेगा और आपसे पहले मंजिल तक पहुंच जाएगा। ज्यान का अर्थ ही परिवर्तन है अगर आप में ज्यान है और उस ज्यान से समाज का कोई ला जालत नहीं होती कि 77 प्रतिसत लोग 30 रुपे रोज पर गुजारक करने को मजबूर होते रोज 50 किसान आत्मत्या करते और प्रति दिन 5000 बच्चे कुपोशन का सिकार होकर मरते। अगर आप राजनीती से देश के उद्दार का खाब देखते हैं तो आप कुछ ज्यादा ही पढ़ लिग गये हैं क्योंकि यह संभव ही नहीं है किसी भी राजनेता आत्वा राजनेतिक दल के मैनफेश्टों में देश का उद्दार है ही नहीं बलकि सभी देश का विकास चाहते हैं और विकास का जुझुना बजाते बजाते 70 साल बीट गये फिर भी देश विक्सित नहीं हो पाया इसके कारण को समझिए लोग तंत्र में दो ही चीजे हैं एक लोग दूसरा तंत्र बनता है लोग से यानि की लोगों से तो जैसी जनता वैसी प्रजा फिर तंत्र लोगों को वैसा ही रहने देती है जैसा कि वो है यानि जैसा राजा वैसी प्रजा लोगों क की गलत अवधार्णाओं पर 돌아मानेताओं को को तंतर और मजबूत करता और फिर सभी अवधार्णाएं तंतर का सिच्छा बंगती इससे होता यह पिलोग हमेशा भ्रम में रहते हैं कि उसका उद्दार उसका धर्म करेगा उसका उद्दार उसका भगवान करेगा और इस तरह तंत्र अपनी जिम्मेदारियों से पूरी तरह मुक्त होकर उन्मुक्त हो जाता है उद्दंड हो जाता है फिर उसे एक ही काम होता है लोग यानि लोगों पढ़े लिखे लोगों की है और विडंबना देखिए कि जो पढ़े लिखे हैं उनमें देश की समस्याओं को हल करने की समझ ही नहीं है और जिनें समझ है उनके पास संसाधन नहीं है जिसे रास्ते की समझ है उसके पास टौर्च नहीं है और जिसके पास टौर्च है उसे रा को समझा और उन्हें दूर किया आज इन देशों के धार्मिक स्थलों में मकड़ी के जाले लग चुके हैं क्योंकि वहां लोग समझदार है उन्हें पता है कि धर्म का इतिहास कितना कुरूप रहा है धर्म ने दुनिया को सिवा बरबादी के कुछ नहीं दिया लेकिन इसके उलट हम पढ़ लिख कर भी धर्म में अपना भविस्य तलास कर रहे हैं यही हमारी सबसे बड़ी मुर्खता है भारत जैसे देश में जहां 77 प्रतिसत आबादी को दो जून की रोटी के लिए संघर्ष करना पड़ता है देश में 20 करोड लोग नालों और फुटपाथों प बनाये जा सकता है करोडों मंदिर मस्जिद मजार धाम गुर्द्वारा चर्ष और मदर से देश पर बोज नहीं तो क्या है धर्म और इश्वर के नाम पर खड़े किये गए इस आडंबर से देश का क्या भला हुआ है या हो रहा है वे देश जहां धर्म की यह बिमारी नही हैं वहां लोग हमसे ज्यादा खुशाहाल हैं आखिर क्यों बाबा और उनके दिन रात चलते सत्संग जो आध्यात्म के नाम पर लोगों को मूडते हैं समाज के तारकिक द्रिष्टिकोंड को पनपने से रोकते हैं इन सब के अलावा मुलाओं की फौज साधुमंडली के ल दुबई के महंगे फ्लेट्स में भारत के 50 प्रतिशत पढ़े लिखे लोग रहते हैं ऑस्टेलिया कैनडा अमेरिका और यूरोप में भी भारतिय पढ़े लिखे लोग इसी तेजी से सैटल हो रहे हैं और कुछ अनपढ़ लोग जो खुद को ज्यादा समझदार समझते है हिंसा के बल पर देश को बदलने का खाब देख रहे हैं नकसली बन रहे हैं दोनों ही स्थितियों में देश का विनासी होगा उद्दार नहीं अगर देश का सच में उद्दार चाहिए तो पढ़े लिखे लोगों को समझदार बनना पड़ेगा देश की समस्याओं को तारक के पाखन से दिमाग को दूसित करने की प्रक्रिया जन्म लेते ही शुरू हो जाती हो परिवार समाज स्कूल टीवी और अखबार सहित बुद्धी विकास के सभी दरवाजों पर धार्मिक गिरोहों का जबरदस्त पहरा हो ऐसे में खूब पढ़ लिखकर भी कोई इस मायजाल से कभी निकल ही नहीं पाएगा ऐसी व्यवस्था में पढ़े लिखे समझदार लोग सिर्फ अपवाद ही होंगे आप पढ़े लिखे हैं या समझदार सोचिएगा जरूर। आपको हमारा या वीडियो कैसा लगा?